सादर प्रणाम। आपके अपने चैनल infonee corner में आप सभी का स्वागत एवं अभिनंदन है। आज के करंट अफेयर रिलेटेड टॉपिक में हम बात करेंगे FATF की। वर्तमान में बहुत ज़्यादा चर्चा में है, पुलवामा हमले के बाद से इस विषय पर भी चर्चा बढ़ गई थी। फुल फॉर्म है इसका फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। चर्चा क्यों कर रहे हैं? इसलिए चर्चा की जा रही है कि जब पुलवामा हमला हुआ तो पुलवामा हमले के बाद ये प्रयास किया जा रहा था कि पाकिस्तान को ब्लैकलिस्ट सूची में डाल दिया जाए। पेरिस में अभी एक सप्ताह की एक सार्वजनिक बैठक चली है जो कि 17 फरवरी 2019 से 22 फरवरी 2019 तक चली। तो इस सार्वजनिक बैठक के अंत में वित्तीय कार्यवाही कार्यदल यानी कि FATF ने पाकिस्तान को अपनी ग्रे लिस्ट यानी कि संदेहास्पद सूची में रखने का निर्णय लिया है। हालाँकि भारत का ये प्रयास था कि पाकिस्तान को ब्लैकलिस्ट किया जाए और इसके लिए उसने सदस्य देशों के साथ सबूतों के आधार पर यह प्रयास किया था कि पाकिस्तान ब्लैकलिस्ट हो जाए। हाल पाकिस्तान जो है जून 2018 से ही ग्रे लिस्ट में है और 14 फरवरी 2018 2019 को पुलवामा में जो आतंकी हमला हुआ, जिसमें भारत ने अपने 40 सीआरपीएफ जाबाज खो दिए, उस हमले की ज़िम्मेदारी ली थी जैश ए मोहम्मद ने। और इस घटना से संबंधित भारत ने एक डोसियर भी तैयार किया था और इन्हीं सब बिंदुओं को आधार बनाकर और सबूतों के साथ भारत का ये प्रयास था कि इसे यानी कि पाकिस्तान को ब्लैकलिस्ट कर दिया जाए। अब ये प्रश्न उठता है कि बैठक में ये निर्णय लिया गया कि पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में रखा जाएगा, तो ग्रे लिस्ट में रखने से क्या होगा? ग्रे लिस्ट में रखने से ये होगा, जो FATF की निगरानी सूची में पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में यानी कि निगरानी सूची यानी कि ग्रे लिस्ट में डालने से उसकी अर्थव्यवस्था को बहुत नुकसान होगा। जो विदेशी निवेशक हैं या विदेशी कंपनियाँ हैं उन्हें वहाँ पर व्यवसाय करने में कठिनाई होगी। कुछ वित्तीय संस्थाएँ पाकिस्तान में बैंकों के साथ लेन देन करने से भी बचना चाहेंगी और ग्रे लिस्ट में डालने का कोई प्रत्यक्ष कानूनी निहितार्थ तो वहाँ पर स्पष्ट नहीं है, लेकिन इससे ये होगा कि नियामक निकाय और वित्तीय संस्थाएँ कुछ ज्यादा ही जाँच पड़ताल करेंगी, जिससे व्यापार और निवेश ठंडा पड़ सकता है, क्योंकि ज्यादा जाँच पड़ताल होगी तो प्रक्रिया पर प्रभाव पड़ेगा और व्यापार पर भी विपरीत प्रभाव पड़ेगा। अब FATF क्या है ये जानना बहुत जरूरी है। ये एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो 1989 में G7 की पहल पर स्थापित किया गया था और FATF का सचिवालय पेरिस के OECD मुख्यालय भवन में स्थित है। इसके अलावा ये एक नीति निर्माता निकाय है जिसका काम है अलग अलग क्षेत्रों में राष्ट्रीय विधायी और नियामक सुधार लाने के लिए राजनीतिक इच्छा शक्ति को तैयार करना। इसके उद्देश्य क्या है? मनी लॉन्ड्रिंग, आतंकवादियों को धनराशि मुहैया करने और अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय प्रणाली को खतरे में डालने जैसी जो कार्यवाहियाँ होती हैं, उन कार्यवाहियों को रोकने के लिए कानूनी नियामक व संचालन से संबंधित उपायों के लिए मानक निर्धारित करना और उनको बढ़ावा देना, जिससे कि मनी लॉन्ड्रिंग या जो आतंकवादियों को धनराशि मुहैया कराई जाती है, इन सब पर रोक लगाई जा सके। अब ब्लैक लिस्ट और ग्रे लिस्ट क्या है? ब्लैक लिस्ट और ग्रे लिस्ट में यानी कि FATF ने अपनी दो सूचियाँ बना रखी हैं। तो ग्रे लिस्ट में वो देशों को रखा जाता है जहाँ मनी लॉन्ड्रिंग जैसी कुप्रथाएँ तो हैं, लेकिन वे देश उसे दूर करने के लिए एक कार्य योजना के प्रति प्रतिबद्ध हैं। हालाँकि पाकिस्तान के संदर्भ में ये चीज उल्टी है, वो इसके प्रति दिखाता तो है कि प्रतिबद्ध है, लेकिन वो उसके प्रति प्रतिबद्धता प्रदर्शित नहीं कर पाता है, यानी कि धरातल पर नहीं उसका कोई रिजल्ट आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ब्लैकलिस्ट वो देश होते हैं जो इस संबंध में पर्याप्त प्रयास नहीं कर रहे हैं। तो भारत का यही एक तर्क था कि पाकिस्तान को ब्लैकलिस्ट किया जाए, क्योंकि जो आतंकवाद को बढ़ावा देने का पाकिस्तान काम कर रहा है उसकी वजह से उसे ब्लैकलिस्टेड किया जाए। जब कोई देश एक बार ब्लैकलिस्ट हो जाता है तो FATF अन्य देशों से ये आह्वान करता है और उनसे ये कहता है कि उस देश के साथ जो कि ब्लैकलिस्टेड है व्यवसाय में सतर्कता बरती जाए और यदि आवश्यक लगे तो उससे लेन देन भी बंद कर दिया जाए। केवल दो देश, ईरान और उत्तर कोरिया ब्लैकलिस्ट में है, और जबकि पाकिस्तान, श्रीलंका, सीरिया और यमन ये ग्रे लिस्ट में है। वर्तमान में FATF बहुत ज़्यादा चर्चा में है और पुलवामा हमले के बाद से भारत के लिए ये महत्वपूर्ण है, तो इसलिए अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, आप कमेंट जरूर कीजिएगा, साथ बनी रहिएगा। इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आपको अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा। अगले वीडियो में जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।